हेलो दोस्तों, क्लास नाइन हो, क्लास टेन हो, क्लास इलेवन हो या क्लास ट्वेल्व हो, इन सभी क्लासेस में इंग्लिश का जो क्वेश्चन पेपर होता है उसमें लेटर लिखने को लगभग आता ही आता है। लेटर लिखने में कुछ छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना होता है जो अगर आप ध्यान में रखेंगे तो आपके नंबर नहीं कटेंगे, जैसा कि Yours ट्रूली और Yours सिंसेरली का यूज़ कैसे किया जाता है। लेटर्स कई तरह के होते हैं, जैसे कुछ लेटर्स एडिटर को लिखे जाते हैं और कुछ लेटर्स बिजनेस ट्रांजैक्शंस को लेकर होते हैं, जैसे आप किसी से सामान मंगवा रहे हैं या फिर कोटेशन मंगवा रहे हैं तो बिजनेस से रिलेटेड भी बहुत सारे लेटर्स होते हैं। ऐसे में आपको ये ध्यान देना होता है कि जब आप लेटर एडिटर को लिख रहे हैं तब आपको Yours ट्रूली से लेटर को ख़त्म करना है, और जब आप कोई बिजनेस रिलेटेड लेटर लिख रहे हैं उसकी जब एंडिंग कर रहे हैं तो Yours सिंसेरली से करना है। अब आप कहेंगे ये मैं क्यों कह रहा हूँ, मुझे कहाँ से पता, तो मैं आपको इसका प्रूफ भी दिखा देता हूँ। तो ये जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं ये मार्किंग स्कीम है क्लास 12 CBSE board exam का जो सैम्पल पेपर रिलीज़ किया गया है उसका। उसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं स्पेशली कि Yours ट्रूली का यूज़ किया जाएगा जब हम लेटर टू एडिटर लिखेंगे, और बिजनेस सर्किट्स के लिए आपको Yours सिंसेरली का यूज़ करना है। आई होप अब ये बात आप समझ गए होंगे कब Yours ट्रूली लगाना है और कब Yours सिंसेरली लगाना है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और इसे आगे शेयर ज़रूर कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।